इतने सारे कमेंट्स आ रहे थे pizza बनाने के लिए, वो भी readymade base से। वैसे सबसे मुश्किल काम pizza बेस ही बनाना होता है, लेकिन अगर आपके पास pizza बेस रेडीमेड है तब तो ये बहुत आसान है। तो देखो मैं readymade base से pizza कैसे बनाता हूँ। सबसे पहले प्याज, शिमला मिर्च और टमाटर को मैंने एक छोटे चम्मच तेल में हल्का सा पका लिया है। फिर उसके बाद मैंने pizza बेस पे डाल दिया है pizza सॉस। देखो अगर आपको pizza बेस और pizza सॉस की रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। अब मैं इस पर चीज़ डाल दे रहा हूँ। अब आप पूछेंगे कौन सा चीज़, तो मैं इस पर अमूल का प्रोसेस चीज़ डाल रहा हूँ। फिर जो हमने सब्जियाँ हल्की से पका ली थी अब वो डाल देंगे, और साथ में ऑलिव्स। अगर आपके पास ऑलिव्स नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। फिर ऊपर से चीज़ डालकर मैंने गहरा बर्तन ले लिया है जिसके ऊपर मैंने रख दिया है pizza. और pizza को गहरे बर्तन के साथ जिसमें डालेंगे उसमें मैंने थोड़ा सा नमक ले लिया है। फिर pizza को उसी बर्तन के साथ हमें इसमें डाल देना है और तब तक पकाना है जब तक चीज़ अच्छी तरह से पिघल ना जाए। चीज़ पिघलने के बाद इस पे चिली फ्लेक्स ऑरिगेनो डालकर इसे सर्व कर लेंगे।